अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपकी मेज़बान सना नूर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम Zindagi Ek Safar। नाज़रीन, आज भी हमारे साथ हमारी मेहमान आयशा रशीद मौजूद हैं जो कि victorious women of Pakistan organisation की फाउंडर हैं। तो चलते हैं अपने मेहमान की तरफ। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आयशा आप?
वालेकुम अस्सलाम। अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसी हैं?
जी अल्लाह का शुक्र है। आयशा, आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमारे प्रोग्राम के लिए कीमती वक्त निकाला।
शुक्रिया आपका भी।
अच्छा आयशा, मुझे ये बताइए कि हमको अपनी ज़िंदगी को बेहतरीन बनाने के लिए या इस तरह से कहें कि ज़िंदगी में आगे बढ़ने के लिए अपनी ज़हनी सोच को किस तरह रखना चाहिए?
हमें ज़िंदगी में आगे बढ़ने के लिए ज़हनी सोच को बहुत पुरसुकून रखना चाहिए।
हम्म।
पुरसुकून किस तरह के आपका ना ज़हनी सोच पे किसी के साथ मुकाबला ना हो, आपका अपने आप से मुकाबला हो।
बिल्कुल। हम्म।
और अपने आप से मुकाबला जो होता है वो इंसान को हसद, नफ़रत और बुग़्ज़ से दूर रखता है और उसके अंदर मोटिवेशंस पैदा होती हैं ज़िंदगी में आगे बढ़ने के लिए, जो मुस्तकबिल के लिए बहुत फ़ायदेमंद साबित होती हैं।
बिल्कुल। तो आप क्या कहती हैं कि यहाँ पर ज़हन साज़ी जो है वो ज़रूरी है, मतलब एक काउंसलिंग होनी चाहिए ज़हन की?
बिल्कुल होनी चाहिए, क्योंकि काउंसलिंग असल चीज़ है क्या, तरबियत है, ठीक है।
हम्म।
तरबियत का बहुत बड़ा किरदार है आपकी ज़ाती ज़िंदगी पे।
जी।
विदाउट काउंसलिंग के आप लाइफ में कुछ भी नहीं हैं। आप मतलब अपनी लाइफ में एक जाहिल इंसान हैं।
हम्म। बिल्कुल।
तो शऊर कैसे पैदा होता है?
हम्म।
काउंसलिंग से होता है। और काउंसलिंग जो है ना, मैं कहूँगी कि सिर्फ वालिदैन के अलावा जो है ना, उस्ताद का भी इसमें बहुत बड़ा किरदार होता है कि उस्ताद टीचिंग तो सिर्फ वही लोग करें जो काउंसलिंग करना जानते हों, क्योंकि टीचिंग प्रोफेशन जो है ना, वो एक ऐसा प्रोफेशन है कि आपने ना बच्चे की तरबियत के लिए आप स्कूल जा रहे हैं, तो आप अपने मफाद के लिए ना जाएं, क्योंकि हमारे मोस्टली स्कूल्स में जो काउंसलिंग सिस्टम है वो ये नहीं है, तो जिसकी वजह से हमारे माशरे में मोटिवेशंस की बहुत कमी है।
हम्म। जी। हम्म। आयशा, मुझे बताइए कि काउंसलिंग किस टाइप की होनी चाहिए, मतलब किस तरह से हम बच्चों को समझाएं, उनको सम, मतलब ये बताएं कि क्या अच्छा है क्या बुरा है, किस तरह की काउंसलिंग हो?
काउंसलिंग जो है ना, दो दोनों वक्त सिखाने वाली हो, अच्छे और बुरे, ठीक है।
जी। हम्म।
काउंसलिंग जो है इस तरह की होनी चाहिए कि आप बच्चे के जहन में ना ये चीज़ लाज़मी उसके जहन पे डाल दें कि बेटा तुम्हें अच्छे और बुरे वक्त दोनों देखने हैं, क्योंकि इंसान जो है ना उसको अच्छे और बुरे वक्त के लिए रेडी रहना चाहिए, क्योंकि छो अच्छा वक्त जो होता है वो मुख्तसर होता है और जो मुश्किल वक्त होता है वो तवील होता है, क्योंकि खुशी तो वो होती है ना कि आपने फ़ील करी, कमाया, खा लिया और कहीं इंजॉयमेंट से होकर आ गए।
हम्म। बिल्कुल। जी। हम्म।
हर चीज़ का जो है ना खुशी का लिमिटेड टाइम होता है, बट जो डिफ़िकल्ट टाइम्स होते हैं ना ये बहुत ज़्यादा लॉन्ग टर्म्स तक रहते हैं, मतलब लॉन्ग टाइम्स तक रहते हैं ये।
ऐसा ही है। हम्म।
तो इसके लिए जो ऐसी काउंसलिंग होनी चाहिए कि आप जो है ना अपने मुश्किल वक्त के लिए प्रिपेयर रहें और उसको कैसे आप हैंडल कर सकते हैं, आप कैसे उन मुश्किलात से निकल सकते हैं, क्योंकि मुश्किल वक्त जो होता है इंसान को हमेशा गलत रास्ते पे लेके जाता है अगर उसकी सही तरीके से काउंसलिंग नहीं हुई हो तो।
हम्म। हम्म। जी।
क्योंकि मुश्किल वक्त जो होता है ना वो इंसान अगर उसको हैंडल करना सीख ले ना तो वो कभी भी अपनी लाइफ में परेशान नहीं होगा। उसको पता है कि मुझे कैसे हैंडल करना है अपनी ज़िंदगी को, अपनी फैमिलीज़ को, अपने फ्रेंड्स को, अपने सर्कल को, अपनी पर्सनल प्रोफेशनल लाइफ को।
हम्म। हम्म।
तो काउंसलिंग ऐसी होनी चाहिए कि आपको मेंटली तौर पे और फिज़िकली तौर पर जो है ना प्रिपेयर किया जाए मुश्किल वक्त के लिए।
हम्म। आयशा, मुझे ये बताइए कि हम अक्सर घरेलू ज़िंदगियों के ऊपर बात करते हैं। आज मैं आपसे ये पूछूंगी कि अपनी ज़िंदगी को कामयाब बनाने के लिए हमें क्या करना चाहिए?
अपनी ज़िंदगी को कामयाब बनाने के लिए जो है ना अपने ज़हन को हमेशा जो है ना पुरजोश रखा जाए।
हम्म।
पुरजोश किस तरह कि अगर आप कोई चीज़ देख रहे हैं तो उससे आपको ना अंदर फ़ील होता है कि ऐसा मैं भी करूँ। कोई अच्छाई देखते हैं, कोई एथलीट्स देखते हैं, कोई स्पोर्ट्समैन देखते हैं, कोई किसी भी फील्ड का, चाहे वो एस्ट्रोनॉट हो, किसी भी फील्ड से वो बिलोंग रखता हो, जब वो सक्सेस पाता है तो आपके अंदर क्या आता है कि यार ये इतना कामयाब हो गया, मुझे भी जो है इस तरह आगे ज़िंदगी में बढ़ना चाहिए।
हम्म। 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 और सबके पीछे एक स्ट्रगल होती है।
स्ट्रगल होती है, बट उसको क्या होता है कि आप जो है ना खाली कुछ देर के लिए देखते हैं, लेकिन कुछ लोग जो होते हैं वो स्ट्रगल करना जानते हैं, तो वो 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 जो है ना उसको अपना एम बना लेते हैं, गोल्स बना लेते हैं।
बिल्कुल। हम्म।
तो अपने आप को जो है वही बंदा कामयाब कर सकता है जो स्ट्रगल करना जानता हो। स्ट्रगल जो है लाइफ के लिए बहुत इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि आप विदाउट स्ट्रगल जो है ना अपनी लाइफ में कुछ भी अचीव नहीं कर सकते।
बिल्कुल ऐसे ही है।
वो अगर आपने किसी को एक होता है ना कि अवार्ड ख़रीद लेना, पोस्ट ख़रीद लेना, जगह हासिल कर लेना, ये वक्ती होती है,
हम्म। जी, ऐसा ही है बिल्कुल।
ऐसा ही है। बट आप उस जगह के बारे में नहीं जानते हो। आप उस आप Sports प्लेयर बन गए, आपको खेलना नहीं आता है।
हम्म।
आप टीचर बन गए, आपको पढ़ाना नहीं आता है। आप डॉक्टर बन गए, आपको इलाज करना नहीं आता है।
बिल्कुल।
एक होती है पैसे के ज़ोर पे जगह शोहरत, इज़्ज़त खरीदी जाए।
हम्म। या मतलब यहाँ पे ये बात ऐड करूँगी कि अ, अपने अंदर की अच्छाई को खुद पहले पहचानना चाहिए कि आपके अंदर आपकी स्किल्स क्या हैं।
बिल्कुल। आपकी स्किल्स क्या हैं और स्किल्स कैसे पता चलती हैं?
हम्म।
आप अल्लाह ताला ना आपको छोटी उम्र से सब कुछ दिखाना शुरू कर देता है। एक जगह पे आपका दिमाग आके अटक जाता है।
जी। हम्म।
अटक जाता है, वहाँ पे पेरेंट्स का बहुत बड़ा किरदार होता है क्योंकि पेरेंट्स का किरदार कैसे होता है कि वो बच्चा आके सबसे पहले अपने पेरेंट्स को शेयर करता है।
जी।
तो पेरेंट्स का फ़र्ज़ है वहाँ पर कि उसकी वो सलाहियतों को ना दबाए नहीं।
हम्म।
किस तरह के बाज़ लोग पेरेंट्स बोल देते हैं बेटा अफोर्ड नहीं कर सकते।
हम्म।
कि मोस्टली पेरेंट्स जो हैं अपने बच्चों के स्किल्स को अफोर्ड ना करने की वजह से दबा देते हैं।
जी।
आप अगर आप जो हैं वेल सेटल्ड लोग ना भी हो ना, आप लोग जैसे मिडिल क्लास भी हो, आप गरीब भी हो, तो आप जो है ना उस बच्चे की स्किल पावर को उभारें और उसके अंदर वो मोटिवेशंस बिल्ड करें कि वो ख़ुद ब खुद जो है ना वो अचीव करने की उसके अंदर सलाहियतें पैदा हों।
हम्म। हम्म। जी।
क्योंकि वो अचीव करने की उसके अंदर सलाहियतें पैदा होंगी ना तो आप मोस्टली बच्चों को देखिएगा मैट्रिक करने के बाद इंटर में जब वो आते हैं जॉब्स करना शुरू कर देते हैं।
जी।
क्योंकि उनके अंदर जो है ना चाहे वो अच्छी फैमिली से भी बिलोंग करते होंगे ना तो आप देखना वो जॉब्स करना शुरू कर देते हैं और वो क्योंकि उनको ये होता है हाँ, क्योंकि उनके अंदर जो गोल्स होते हैं, एम्स होते हैं ना वो उनको हाथ फैला के माँगने पे ना शर्मसार महसूस करवाते हैं और वो शर्म महसूस करते हैं पेरेंट्स से लेने में।
हम्म। मतलब अपने पाँव पे खुद खड़े कैसे हो। बिल्कुल। और मेरे ख्याल से ये बात सबके लिए है।
ये बात सबके लिए है और ये हमारे माशरे में जो है ना बहुत बड़ा मैं इसको नुकसान कहूँगी कि आप अपने बच्चों को कमाने का मशवरा बहुत बाद में देते हैं।
हम्म। हम्म।
आपने अपने बच्चे को मैट्रिक करवाया, आप इंटर में उसको ये समझाएँ कि बेटा तुमने खुद कमा के ना खुद ही फ़ीस पे करनी है।
अच्छा आयशा, मैं यहाँ पे एक बात ऐड करूँगी आपकी बात से कि आप यहाँ पे कमाने की बात कर रही हैं, लेकिन कुछ पेरेंट्स हमारी फैमिली में मतलब किसी भी वो बैकग्राउंड से हैं, तो वो ये ज़्यादा बोलते हैं अगर एडमिशन की बात आती है किसी बच्चे की तो यहाँ बोलते हैं अभी तो बच्चा चार साल का है, बच्चा तीन साल का है, बहुत छोटा है।
हम्म।
तो यहाँ पे ये चीज़ भी बहुत ज़्यादा लोग क्रिएट करते हैं।
यार देखें जब बच्चा पैदा हो गया ना तो उसकी ना जायज़ ख्वाहिशात पूरी करें, उसको लाड़ ना करें।
जी।
लाड़ करना ना आपने उसको बर्बाद कर दिया।
हम्म।
आपने ये लफ्ज़ सुना है, खिलाओ सोने का निवाला और देखो शेर की निगाह।
बिल्कुल। जी ऐसा ही।
ये पहले के लोग जो है ना सिर्फ बोला नहीं करते थे, ये उनकी ज़ाती ज़िंदगी में ये रूल था।
हम्म। हम्म। प्रैक्टिकली भी वैसे है।
हाँ, अगर अगर हम देखा जाए ना, हम नाइन्टीज़ के जो बच्चे हैं आज जो जनरेशन है नाइन्टीज़ की, उनके पेरेंट्स ने भी उनको लाड़ नहीं किया है बकौल अब के पेरेंट्स के मुताबिक, ठीक है।
हम्म। हम्म। जी बिल्कुल ऐसे।
अब के बच्चों को ना बहुत नाजुक बना दिया है, बच्चों को ओ लेवल ए लेवल का चस्का लगा दिया है।
जी।
हाँ, पहले ऐसा कुछ भी नहीं था।
हम्म।
पहले जो है हमें ये पता होता था कि यार हमारे फादर घर पे आने वाले ना तो वक्त से पहले हमने कौन कौन सी ड्यूटीज़ को कंप्लीट कर लेना है, ठीक है।
जी बिल्कुल एक रिस्पेक्ट थी।
रिस्पेक्ट थी और अल्हम्दुलिल्लाह आज भी है।
हम्म।
आज भी वो तरीक़ेकार हमारे घर में मौजूद हैं कि यार वालिद साहब आ गए ना तो हमें डिसिप्लिन्स में आ जाना है, हमें अपनी ड्यूटीज़ पे आ जाना है, ठीक है?
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन अब ऐसा नहीं है।
जी।
तो अब के बच्चे जो है ना उनको नज़ाकतें आपने बहुत ज़्यादा सिखा दी हैं। मैं तो इस चीज़ से बड़ा ये पेरेंट साइंस की कोई तरक्की नहीं है इसमें, साइंस अपना काम मुकम्मल कर रहा है, साइंस दुनिया को आगे ले के जा रहा है।
तो ये बिगाड़ किसने पैदा किया है? साइंस की तरक्की की वजह से हुआ है। उसको गलत वे में लोग लेके जा रहे हैं।
हमारे यहाँ जो है ना लाड़ नखरे दिखा के ना बच्चों को बर्बाद किया जा रहा है।
हाँ।
और अब के बच्चे जो है ना खाली एक तो उनको ब्रांड कॉन्शियस बना दिया है आपने कि ना आप मॉल से चीज़ें ख़रीदें तो वो ब्रांड है, अगर आप जो है लाइट हाउस या इस जगह से ख़रीदें तो ये लोकल है।
नाजुक बहुत हो गए। बिल्कुल।
भाई ये चीज़ें मैटर नहीं करती हैं।
हम्म।
आप अपनी औलाद को पर्सनैलिटी बनना बताएं कि आपने पर्सनैलिटी बनना है।
जी। ज़रा सी स्नीजिंग होगी डॉक्टर के पास ले जाएंगे।
नज़ाकत है,
मेडिकल इशू में बहुत ज़्यादा सेंसिटिव हो गए हैं बच्चे।
नज़ाकत है इनमें कोई आप जो आप पहले के बच्चों को देखेंगे ना वो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अपने मुल्क में जम के बैठे हुए हैं।
हम्म। बिल्कुल।
और अब के बच्चे जो है ना, हमारे मुल्क का सबसे बड़ा नुकसान पता है कि हमारे मुल्क में अगर लोगों को उनकी जो है क्या कहते हैं ज़रूरियात नहीं मिलती ना, उनको उनकी मेहनत का सिला नहीं मिलता ना, तो वो अब की जनरेशन क्या करती है, टिकट कराया, वीज़ा करवाया, मुल्क लेफ़्ट।
हम्म। हम्म।
तो इसका फ़ायदा जो है ना दुनिया के लोग उठा रहे हैं, हम अपने लोग नहीं उठा रहे हैं।
बिल्कुल ऐसे ही है।
तो ये चीज़ें जो हैं नज़ाकतें और डर जाना, क्योंकि हमारे हालात भी पिछले टाइम पे ऐसे रहे हैं कि हर माँ बाप ने चाहा कि उसका बच्चा सेफ़ एंड सिक्योर रहे, ठीक है।
हम्म। हम्म। जी बिल्कुल।
लेकिन अगर हम अपने हालात से लड़ना सीख लेते ना, अगर हम अपने हालात से गुज़रना सीख लेते तो हम भी माशाअल्लाह बहुत कामयाब लोगों में से होते और अल्लाह ने चाहा तो हम होंगे, क्योंकि अभी भी बहुत से लोग इस मुल्क में हैं जो अपने नेशन के साथ बहुत ज़्यादा सिंसियर हैं।
बिल्कुल। जी।
तो मैं ये कहूँगी कि आप लोग जो है ना नाज नखरे ना सिखाएं बच्चों को, ना उन्हें डालें नहीं ये चीज़।
हम्म। ज़िंदगी की सख्तियाँ बतानी चाहिए।
ज़िंदगी की सख्तियाँ बतानी चाहिए।
अच्छा मुझे ये बताइए, क्या हमको एक दूसरे से मुकाबला करना चाहिए?
मुक़ाबला अगर हम एक दूसरे से करेंगे तो हमें बुग़्ज़, नफ़रत, हसद पैदा होगा, जो ये माशरे का बिगाड़ है।
हम्म।
क्योंकि मुक़ाबला जो होता है ना वो दुश्मनियों पे लेकर आ जाता है और बहुत बर्बादी, इससे सिर्फ़ एक लड़का या एक लड़की तबाह नहीं होते, पूरी नस्ल तबाह हो जाती है, ख़ानदान तबाह हो जाती है।
हम्म।
तो मेरा जहाँ तक माइंड सेट है ना, आप लोगों से कंपटीशन ना करें, आप लोगों से मुकाबला ना करें, बल्कि उनकी कामयाबी पे आप खुश होएँ, क्योंकि ये सबसे बड़ी जो चीज़ होती है ना आपके अंदर अच्छाई पैदा करती है।
हम्म।
आप अपने अंदर जो है ना दूसरे की कामयाबी से खुश होना सीखें, क्योंकि अगर आप दूसरे की कामयाबी से खुश होना सीखेंगे ना आपकी चेन बनेगी।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
और अगर आप दूसरे की कामयाबी से खुश नहीं होंगे, कंपटीशन करेंगे तो चेन टूट जाएगी, फिर आपके आगे लोग कुछ और होंगे, पीठ पीछे कुछ और होंगे।
हम्म। हम्म।
तो कंपटीशन आपका अपने आप से होना चाहिए कि मैं इस जगह को, इस माशरे को, इस घर को, इस कंपनी को, इस ऑफिस को, इस कॉम्प्लेक्स को, इस हॉस्पिटल्स को, इस स्कूल को या किसी भी स्टूडियो को, आप किसी भी प्रोफेशन से बिलोंग करते हो, आपके अंदर कंपटीशन नहीं होना चाहिए, आपको उसको बिल्ड करना आना चाहिए कि मैं आज इस जगह खड़ा हूँ ना, तो मैं इस जगह को कहाँ से कहाँ लेके जाऊँ।
हम्म।
बराबर में कौन सी बिल्डिंग खड़ी हुई है उससे आपको कंसर्न नहीं होना चाहिए, उससे आपको कोई मतलब नहीं होना चाहिए।
तो कंपटीशन की मेन जो है वो जड़ क्या है?
ये
हसद?
हसद, नफ़रत, दुश्मनी और तबाही आखिर में
हम्म। और ये तो इंसान के अंदर पाई जाती है।
इंसान के अंदर बिल्कुल पाई जाती है और उस वक्त इंसान को अपने नफ्स से लड़ना पड़ता है, जिसको कहते हैं जहाद अकबर।
जी।
सबसे बड़ा जो जहाद है वो अपने नफ्स से ख़ुद फ़ाइट करना है। तो मैं इस बात को कभी भी तरजीह नहीं दूंगी।
हम्म।
मैं अपने लोगों को भी ये बात बिल्कुल इस चीज़ से मना करती हूँ कि आप कंपटीशन ना करें, आप ख़ुद से लड़ें।
क्योंकि हम एक मुस्लिम कंट्री से ताल्लुक़ रखते हैं और लोग इस्लामी बातों को बिल्कुल भी प्रायोरिटी नहीं देते।
तो उनका नुकसान भी है। पूरी दुनिया जो है कुरान मजीद को फॉलो करती है, उनके रूल्स और रेगुलेशंस जो हैं कुरान पे बनाए गए हैं, ठीक है।
जी ऐसे ही। मतलब दूसरे लोग फ़ायदा उठा रहे हैं कुरान मजीद से।
हाँ, और हमने क्या किया है, हम लोगों ने ना सिर्फ जो है जमात मजलिस, मतलब जो जो आ, क्या कहते हैं तरीक़ेकार होते हैं अलग अलग फ़िरक़ों में, उधर थोड़ा बहुत ज़िक्र कर दिया जाता है, पर देखा जाए तो किसी ने अपनी ज़ाती ज़िंदगी में इस्लामी रूल्स को नहीं अप्लाई किया हुआ, ठीक है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
इस्लामिक रूल्स को जो है ना नॉन मुस्लिम्स ने अप्लाई किया हुआ है और वो हम पे हंसते हैं।
हम्म। बिल्कुल ऐसे ही।
तो मैं इस बात को ये ज़रूर कहूँगी कि इस्लामिक रूल्स जो होते हैं ना वो सुनाने के लिए नहीं है, वो अमल करने के लिए हैं।
हम्म।
अगर आप एक सुन्नत पे भी अमल कर लेना तो आपकी जीत है।
बिल्कुल।
तो आप जो है फ़िरका वारियत, ये जो इसकी अगर आप इस्लामी islam की बात करेंगे तो उसमें क्या होता है, मोस्टली हमारे यहाँ फ़िरका वारियत की बात छिड़ जाती है। अगर कोई किसी और फ़िरके से होगा, किसी और फ़िरके से होगा, आपस में क्लैश पड़ जाता है और वहाँ पे भी जो है ना थोड़ा सा एक दूसरे को डिफ़ीट करने वाली बात आ जाती है कि मैं इसको किसी भी तरीके से डिफ़ीट करूँगा, इसकी बात को मैं किसी भी तरीके से रिग्रेट करूँगा।
हम्म। बिल्कुल।
क्यों? अगर आपको कोई islam की बात बता रहा है और वो बात अच्छी है तो आप उस पर खामोश हो जाएं इंशाअल्लाह कह के।
हम्म।
आप
आयशा, हम यहीं से कंटिन्यू करेंगे, ब्रेक का टाइम हो गया है।
ओके।
नाज़रीन, ब्रेक का टाइम हो गया है तो मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद।
Welcome back नाज़रीन, तो चलते हैं अपने प्रोग्राम की तरफ। जी आयशा, आप क्या कह रही थी?
तो मैं यहाँ पे ये कह रही थी कि जहाँ पे islam की बात आ जाए, जहाँ पे अच्छाई आ जाए ना, वहाँ पे आप इंशाअल्लाह कीजिए और कोशिश कीजिए कि उसने आपको एक अच्छी नसीहत कर दी।
हम्म। जी।
अग तो आप ये इन चीज़ों में ना पड़ें कि यार वो इस जो ये बात कर रहा था उसके पास दलाइल थी क्या, वो ये बात कर रहा था वो किस फ़िरके से बिलोंग करता है, वो किस कम्युनिटी से बिलोंग करता है।
हम्म।
इन सब चीज़ों ने ना हमारे दिमाग को जो है ना कंजस्टेड कर दिया है।
हम्म।
हम बहुत हाँ, हम कंफ्यूज हो गए।
मतलब कंफ्यूज हो गए अपने आप में ही।
हम लोग जो है ना एक दूसरे की बात सुनना ही नहीं चाहते। तो islam की बातें हमसे बहुत पीछे की तरफ जाती जा रही हैं और नेगेटिविटी जो है हमारे दिमागों में आती जा रही है।
हम्म। या ये कहें कि जो दर्स देने वाला होता है पहले उसको खुद अमल करना चाहिए।
बिल्कुल। अच्छा, दर्स का जो एक तरीक़ेकार होता है ना, आप हमेशा याद रखिएगा कि बात हमेशा जो है ना नरम मिजाजी से की जाती है।
हम्म, बिल्कुल।
सही है? अगर आप किसी को आप किसी को टॉन्ट ना करें, आप चिल्ला के कोई बात ना करें, अल्लाह अकबर ऐसे, ये देखें एक अल्लाह अकबर, इसमें भी आप अल्लाह का अगर नाम ले रहे हैं तो बहुत से तरीक़ेकार होते हैं कि आपने किस जगह पे कहाँ और कैसे अल्लाह अकबर की सदा बुलंद करनी है।
किसी को आप टॉन्ट ना करें। हम्म। बिल्कुल। अच्छा, प्यार से कहीं भी बात ज़्यादा जल्दी समझ में आ जाती है ना कि अगर आप गुस्से से।
दुनिया के सबसे बड़े लीडर जो थे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर उन्होंने चिल्ला के बात की होती ना, अगर उन्होंने चिल्ला के दर्स दी होती या अगर उन्होंने चिल्ला के मजलिस की होती तो वो बात हक होती।
बिल्कुल। बिल्कुल। सही।
उन्होंने वो हुस्न अखलाक से पहचाने जाते हैं, वो अफ़ो दरगुज़र से पहचाने जाते हैं, वो नरम मिजाजी से पहचाने जाते हैं।
बिल्कुल।
तो दुनिया में आप देखिएगा कि कहीं पे भी कॉन्फ्रेंस हो रही होगी, कहीं पे स्पीचेस कंपटीशन हो रहे होंगे, किसी से बात हो रही होगी, आप उनका टॉकिंग स्टाइल नोट कीजिए, वो बहुत जो है सॉफ्ट बिहेवियर के होते हैं लोग।
हम्म। जी। हम्म।
आप गोरों को देखें, वो अगर किसी को टॉन्ट भी मारेंगे ना, उनकी आवाज़ ऊंची नहीं होती है।
बिल्कुल, सॉफ्ट स्पोकन होते हैं।
बिल्कुल। बट हम लड़ने मरने धरने पे उतर आते हैं यार। हम अपने कल्चर से बहुत पीछे जा रहे हैं।
हम्म।
हमें अपने कल्चर की तरफ वापस आना चाहिए, क्योंकि ये जो थाउज टू थाउजेंड की जो जनरेशन है ना, इनको नहीं पता रिस्पेक्ट के असल मतलब क्या है।
हम्म। बिल्कुल।
आपने इनको कंपटीशन में डाल दिया है, जो माशरे का बहुत बड़ा बिगाड़ है।
हम्म।
अगर मैं आपको एक छोटी सी मिसाल दूं कि हमें जो बता दिया जाता है ना कि इस जगह नहीं जाओ ये गलत है, इस जगह नहीं जाओ ये गलत है।
हम्म।
आपने ये नहीं बताना इस जगह, आपने ये बताना है बेटा तुम इस जगह जा रहे हो, अच्छे और बुरे लोग तुम्हें हर जगह मिलेंगे।
हम्म। बिल्कुल।
और तुम्हें उन अच्छे बुरे लोगों में किस तरह रहना है।
मतलब पहचान करवानी है दुनिया की।
लोगों की पहचान करवानी है। एक साथ एक कम्युनिटी को, एक घर को, एक आ, एक ही फैमिली को बुरा नहीं कह देना है, क्योंकि एक फैमिली में अगर एक भाई गलत है या एक बहन गलत है तो उसका मतलब ये नहीं कि पूरा वो सर्कल ही गलत होगा।
हम्म। हम्म। बिल्कुल ऐसे ही।
तो आप जो है लोगों की पहचान करवाना सीखें। हाँ, आप दिलों के हाल नहीं जान सकते लोगों के, क्योंकि ग़ैब का इल्म सिर्फ अल्लाह के पास है।
हम्म। बिल्कुल।
पर आप बंदे को यहाँ से पहचान सकते हैं कि यार ये किस रास्ते पे आपको जाने की बात कर रहा है।
हम्म। आयशा मुझे बताइए कि हम मशरिक़ पाकिस्तान से ताल्लुक़ रखते हैं और हमारी जो तहज़ीब है वो उर्दू है, तो आप क्या समझती हैं कि हमारी जो लैंग्वेज है उर्दू होनी चाहिए, इंग्लिश होनी चाहिए?
हंड्रेड परसेंट उर्दू होनी चाहिए।
बिल्कुल।
क्यों? क्योंकि इंग्लिश जो है ना वो दूसरे से अगर आप गैर मुल्की से भी बात कर रहे हैं वो अपनी लैंग्वेज लेकर आ रहा है, और हम क्या कर रहे हैं उससे बात करने के लिए अपनी लैंग्वेज को डिग्रेड कर रहे हैं।
हम्म। हम्म।
हमें अपनी लैंग्वेज को प्रमोट करना चाहिए, हमें उर्दू को ताकत में लाना चाहिए, क्योंकि दुनिया की सबसे खूबसूरत और तहज़ीब वाली लैंग्वेज उर्दू है।
बिल्कुल।
और इतनी खूबसूरत और ये तहज़ीब आपके अंदर पैदा करती है। आप आप देखिएगा अगर बहुत कोई खूबसूरत उर्दू बोलता है ना तो उसको लोग क्या कहते हैं, बहुत मुहज़्ज़ब आदमी है, बहुत मुहज़्ज़ब शख्स हैं, बहुत तमीज़दार इंसान है।
हम्म। बिल्कुल ऐसे ही। जो अदबी मुशायरे होते हैं या जो लोग अदबी महफ़िल होती है उसमें उर्दू ही बोली जाती है।
बिल्कुल ऐसे साफ़ उर्दू बोलने वालों से लोग जो है ना बड़ा मुतासिर होते हैं। चाहे आप दुनिया आप किसी भी शहर से बिलोंग करते हो, चाहे आप सिंधी, बलोच, पश्तो, पठान, कोई भी आपकी हज़ारा वाले, आप कोई भी हो, ठीक है, लेकिन आप
हम्म। और मेरे ख्याल से उर्दू जो लैंग्वेज है वो अ, मतलब अ, मुश्किल तो नहीं कहूँगी लेकिन लोगों के समझ में नहीं आती है।
नहीं समझ में आती है, बट ये कि इंग्लिश जो है ना वो थोड़ा सा लोगों को वो एक माइंड सेट जो है लोगों का बन गया कि आप इंग्लिश बोलेंगे तो you are a पर्सनालिटी, मतलब आप कोई शख्सियत हैं, आप कोई ख़ास शख्सियत हैं, भले आपने पढ़ा लिखा कुछ भी ना हो।
हम्म। बिल्कुल। हाँ। ऐसा ही है।
प्लीज़ यार मैं इस चीज़ को बोलूँगी कि आप फेक ना हो, आप रियलिटी की तरफ आ जाएं, क्योंकि रियलिटी किस तरह की, अगर आप यूरोप में जाएं, आप किसी भी कंट्री में जाएं, वहाँ पे उनकी लैंग्वेज चलती है।
इंग्लिश आती है। हम्म।
आप तुर्क जाएं, आपको अगर आपको किसी यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना है तो आपको वहाँ पे तुर्क पहले पढ़नी पड़ेगी।
बिल्कुल ऐसे ही है। ऐसा ही है।
ऐसा ही है। और उर्दू का क्या है कि यार आप अगर चलें कोर्ट जाती हैं ना, सही है, वहाँ पे कितने ये हैरेसमेंट के केसेस आते हैं या कुछ आते हैं, आपके पेपर्स जो है इंग्लिश में, तो एक जाहिल जपट इंसान जब आएगा वहाँ पर, गांव देहात से जब आएगा, उसको अपने पेपर्स में ही नहीं पता होता कि उस क्या लिखा हुआ है, उसको यही चीज़ समझने के लिए तो एक हफ़्ता, पंद्रह दिन, बीस दिन लग जाते हैं, और वो जो है ना इसी चक्करों में कोर्ट के चक्कर काट रहे होते हैं अपने हक के लिए।
हम्म। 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 बिल्कुल ऐसे।
ख़वातीनों को नहीं पता होता राइट्स पाकिस्तान में ख़वातीन को कंप्लीट मिले हुए हैं, मेल्स और फीमेल्स को दोनों को कंप्लीट मिले हुए हैं।
हम्म।
बस जो ये तफरका आ रहा है ना, ये जो सारा फसाद आ रहा है, ये सिर्फ और सिर्फ लैंग्वेज के ऊपर आ रहा है, क्योंकि जो रिश्वतखोर होगा या कोई चालाक इंसान होगा, उसको सामने वाला बंदा वो देख के पहले जज करेगा कि इसको मेरी बात समझ में आ रही है या नहीं।
हम्म।
उसको कंप्लीट वो श्योर हो जाएगा कि यार इंग्लिश इसके दूर दूर तक समझ में नहीं आ रही है, आओ इसको घेर लें।
हम्म।
तो वो बंदे जो है ना फिर वो घेराव में आ जाते हैं।
आयशा, मुझे ये बताइए कि हमारे मशरिक़ी जो लिबास है वो हमारी कामयाबी की जो बढ़ती हुई ज़िंदगी है उसमें क्या अहमियत रखते हैं?
बहुत खूबसूरत अहमियत रखते हैं।
हम्म।
देखें, हमेशा जो है ना आप अपने नेशन के साथ चलें। नेशन के साथ चलने से ना आप दुनिया में आपकी पहचान बनती है। आप क्या हैं, आप पाकिस्तानी हैं ना, और पाकिस्तान क्या है, मशरिकी कंट्री है, ठीक है।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
पाकिस्तान ने आपको एक ड्रेसिंग स्टाइल दे दिया है, मर्दों को भी दे दिया है और औरतों को भी दे दिया है।
हम्म। बिल्कुल।
आप चाहे किसी भी किस्म की ड्रेसिंग करें, बट जो पाकिस्तानी कल्चर है ना, आप उसको हमेशा ऊपर रखें।
हम्म।
आप यूरोपियन कल्चर को हमेशा नीचे लाएं और अपने कल्चर को ऊपर लेकर आएं।
हम्म।
आप जो है ना यूरोपियन रिवायत को अगर पसंद भी करते हैं ना, तो जहाँ पे पाकिस्तान की रिवायत आती है ना, वहाँ पे आप यूरोपियन रिवायत को पीछे छोड़ दें।
हम्म।
क्यों? क्योंकि देखें दुनिया हमें क्या कहती है, ये तो हमें ही फॉलो करते हैं।
हम्म।
हम कहाँ स्टैंड करते हैं, हम कहाँ अपनी पर्सनैलिटी रखते हैं सामने।
हम्म।
अगर आप एक अरब की ड्रेसिंग देखें तो उनका क्या है, ख़वातीन जो है अबाया वेयर करती हैं और वो जो मर्द है वो वाइट कलर की ड्रेसिंग है। वो दुनिया के किसी भी ख़ित्ते में उस ड्रेसिंग में जाएंगे, उनकी एक अपनी पर्सनैलिटी होगी, सही है।
हम्म। बिल्कुल।
इसी तरह यूरोपियंस जो हैं वो अपनी ड्रेसिंग में किसी भी ख़ित्ते में जाएंगे, उनकी पर्सनैलिटी होगी। बट हम जो है ना, हम क्या करते हैं, अपनी पर्सनैलिटी को ना पाकिस्तान में ही छोड़ के उनकी कंट्रीज़ में जाके ना उनकी पर्सनैलिटीज़ को फॉलो करते हैं।
हम्म।
क्यों? आप अपनी पर्सनैलिटीज़ में अपने आप हैं, आपका अपना मयार है। तो मैं जो हूँ, क्या कहते हैं, मैं भी जीन्स टी शर्ट पहना करती थी, बट ये है कि जब मैंने ऑर्गेनाइजेशन की तरफ आई, जब नेशन के काम की तरफ आई, तो मैंने थ्री पीस को अपना लिया, मतलब दुपट्टा, शलवार कमीज़, ट्राउज़र, ये थ्री पीस अब मेरी ड्रेसिंग है, ठीक है। और मैं कंफर्टेबल फ़ील करती हूँ, मैं बहुत प्राउड करती हूँ इस ड्रेसिंग के ऊपर।
हम्म।
इस ड्रेसिंग से आपको जो है ना कोई गलत निगाह से नहीं देखता है, आप सेटिस्फाई होते हैं।
हम्म।
क्योंकि आप, मैं देखें अपनी इस ड्रेसिंग को प्रमोट करते हुए ये बात ज़रूर बोलूँगी कि मैंने उन लड़कियों को ज़्यादा डिस्टर्ब देखा है जो यूरोपियन ड्रेसिंग में होती हैं, वो अपने आप को सही तरीके से कैरी नहीं कर पा रही होती हैं, कंफ्यूज होती हैं, लेकिन मैं कॉन्फिडेंट होती हूँ।
हम्म। बिल्कुल।
क्यों? क्योंकि मुझे जो है ना अपनी बॉडी पे ज़्यादा तवज्जो देनी नहीं पड़ करती, यानी ज़्यादा तवज्जो देनी नहीं पड़ती है, क्योंकि मैं हर चीज़ को प्रिपेयर करके निकलती हूँ, मैं बिल्कुल कंफर्टेबल रहती हूँ।
बिल्कुल सही। हम्म। हम्म। सही।
तो मैं पाकिस्तानी का जो रिवायत है, पाकिस्तानी ड्रेसिंग है, इसको मैं, इस पर मैं प्राउड भी फ़ील करती हूँ और अप्रिशिएट भी करती हूँ।
हम्म। बिल्कुल। अच्छा आयशा, अब मैं एक सवाल आपसे ये करूँगी कि हमारे मुल्क में अलग अलग ज़बान है और मुख्तलिफ़ सक़ाफ़त है, तो हमें एक दूसरे की सखावत का किस तरह से एहतराम करना चाहिए?
एहतराम तो आपने हर एक का करना है।
जी।
आप हमारे माशाअल्लाह पाकिस्तान में काफ़ी ज़ुबानें बोली जाती हैं बट हम जो है पाकिस्तान में सिंधी, पंजाबी, बलोची और पश्तो को ज़्यादा ऊपर रखते हैं सूबों के लिहाज से।
हम्म। जी।
लेकिन सूबों के लिहाज से अगर हम हटें तो सराइकी, हज़ारा मतलब अलग अलग कौम की ज़बानें भी बोली जाती हैं।
बिल्कुल। हम्म।
अब ये जो हम बिलोंग करते हैं शहर से, ये जो शहर कराची है ना, यहाँ पे सारी ज़बानें आके मिलती हैं।
हम्म।
ठीक है, अगर हम अगर दूसरे शहर जाएंगे ना पंजाब में तो हम ज़्यादातर पंजाबीज़ को वो करेंगे कि यार यहाँ पंजाबी आए।
हम्म। बिल्कुल।
अगर हम पेशावर साइड जाएंगे तो वहाँ पे ज़्यादातर हम देखेंगे पश्तो बोली जाती है। इसी तरह हम बलोच साइड जाएंगे तो बलोची। बट आप ये देखिएगा कि हम किसी भी ख़ित्ते में जाएंगे ना, हमारे पाकिस्तान में मेहमान नवाज़ी का बहुत बड़ा किरदार है।
हम्म।
आप अगर के पी के की तरफ जाएंगे तो वहाँ पे भी लोग मेहमान नवाज़ हैं। वो ये नहीं देखते कि यार आप उर्दू स्पीकर हो, हाँ आपकी दुश्मनी जो होगी वो आपके शहर से होगी, कहीं से भी होगी, लेकिन अगर आप उसके मेहमान हैं तो वो मेहमानदारी बहुत अच्छी करेगा, मेहमान नवाज़ी करेगा।
हम्म।
इसी तरह पंजाबियाँ भी मतलब मेहमान नवाज़ी में बहुत अच्छे होते हैं। और अगर देखा जाए तो कराची एक ऐसा शहर है जहाँ पे सारी ज़बानें, सारी कम्युनिटीज़ आकर मिक्स हो गई हैं।
बिल्कुल।
और ये जो है क्या कहते हैं, ये बहुत, मैं इस शहर को बहुत पसंद करती हूँ। क्यों?
हम्म।
क्योंकि यहाँ पे आपको हर ज़बान का इंसान मिलेगा और वो एक दूसरे की रिस्पेक्ट करते हैं।
बिल्कुल। ऐसा ही है। हम्म।
नहीं है क्लैश नहीं है, ये चंद अनासिर हैं, शरपसंद अनासिर हैं जो क्लैश पैदा करते हैं, बट मेजॉरिटी में क्लैश नहीं है, इक्वालिटी है।
हम्म। हम्म।
तो मैं कहूँगी कि उर्दू स्पीकर्स हों या पंजाबी हों या पश्तो हों या पठान हो या हज़ारा वाले हों, कोई भी हो, इस चीज़ की तरफ आप लोग ना जाएं कि चंद शरपसंद अनासिर की वजह से जो आपके दरमियान क्लैश हो रहा है, उस क्लैश को जो है आप लोग समझें और पाकिस्तान में वन नेशन बन के रहें।
हम्म। हम्म। या मैं ऐसा कहूँगी कि अ, अगर मैं अपनी बात करती हूँ, क्योंकि मुझे उर्दू समझ आती है, हमने कभी नाइन्थ क्लास में सिंधी पढ़ी हो, सिंधी समझ लेते। बहुत सारी लैंग्वेज को हम समझना चाहते हैं, जैसे आपस में कोई सिंधी लैंग्वेज में बात कर रहा है, पंजाबी लैंग्वेज में बात कर रहा है, या सिराइकी, वॉट जो लैंग्वेज होती है तो समझ में नहीं आती है। अब यहाँ पे मैं ये मेरा सवाल ये है कि क्या हमारे स्कूल्स और कॉलेजेस में ये लैंग्वेजेस सिखाई जानी चाहिए कि नहीं?
हंड्रेड परसेंट सिखानी जाएगी।
जी।
पता है क्यों? क्योंकि दुनिया में जो जो स्कूल्स होते हैं ना, वहाँ पे इंग्लिश कंपलसरी नहीं होती है, वहाँ पे काफ़ी सारी ज़बानें कंपलसरी होती हैं।
जी। हम्म।
हमारे यहाँ क्या है कि अगर सिर्फ उर्दू होती है, ज़्यादा सिंध में सिंधी होती है, बट जो है सिंधी भी हम लोगों को मोस्टली समझ में नहीं आती है, हम नहीं बात कर पाते किसी से।
बिल्कुल। मतलब कंपलसरी सब्जेक्ट में उ- उर्दू के साथ इंग्लिश ज़रूर आता है।
नहीं, कंपलसरी में आप क्या रख दें कि जो आप जो है ना पाकिस्तान की जो चार ये वैसे तो उर्दू ज़बान है पाकिस्तान की, ठीक है, लेकिन सूबाई ज़बान के लिहाज से देखा जाए तो वो चार ज़बानें आप रखें बट इनमें से आप चॉइस छोड़ दें कि आपने इनमें से कोई एक कंपलसरी आपने सीखनी है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
तो उससे क्या होगा कि भले कोई सिंधी सीख रहा है, कोई पश्तो सीख रहा है, लेकिन उससे काफ़ी जो है कंपलसरी जब जो चीज़ हो जाती है तो वहाँ पे मार्क्स का इशू आ जाता है कि भाई पढ़ना तो है, करना तो है।
हम्म। हम्म।
तो वहाँ से ये होगा कि इस तरह एक दूसरे की लैंग्वेजेस पे फ़ोकस किया जाएगा और समझा जाएगा और माशाअल्लाह पाकिस्तान में पढ़ाई का रुझान है, शहर कराची में बहुत है, के पी के की तरफ भी अल्हम्दुलिल्लाह बहुत हो रहा है।
हम्म। हम्म।
तो ये जो एक दूसरे की जो ज़बान है ना, अगर कोई एक लैंग्वेज कंपलसरी हो जाएगी तो लोग सीखेंगे और अंडरस्टैंड भी करेंगे।
और मेरे ख्याल से लोग सीखना चाहते हैं।
बिल्कुल सीखना चाहते हैं।
हम्म।
और वैसे हमारे यहाँ पे जो है सिर्फ अगर आप देखें तो इंग्लिश लैंग्वेजेस के कोचिंग्स होते हैं, जर्मन लैंग्वेज के माइनर माइनॉरिटी में होंगे, दूसरी लैंग्वेज के।
जी। बिल्कुल।
तो अगर हम अपने कल्चर की लैंग्वेज के भी कोचिंग्स खोलें ना, तो जहाँ तक मेरा अंदाज़ा है लोग आएंगे, इंटरेस्ट लेंगे, बहुत लेंगे। और पता है सिर्फ लोग इंटरेस्ट नहीं लेंगे, बाहर मुल्क के लोग भी इंटरेस्ट लेंगे। और ये इक्वालिटी पैदा करेगी अगर हम एक दूसरे की लैंग्वेज को इज़्ज़त देंगे, सक़ाफ़त को इज़्ज़त देंगे तो।
बिल्कुल ऐसे। हम्म। हम्म। आयशा, सकाफ़त और ज़बान जो लिबास है, ये सब हमारे माशरे का हिस्सा है। तो ये सब हमारी ज़िंदगी में हमारे साथ साथ सफ़र कर रहे हैं। यहाँ पे मेरा सवाल ये है कि हमें अपनी कास्ट को अहमियत देनी चाहिए या मिलजुल कर रहना चाहिए?
कास्ट को बिल्कुल भी अहमियत नहीं देनी चाहिए। कास्ट कॉन्शियस जो होते हैं ना, ये पता है ये इतना बड़ा हमारे माशरे का नुकसान है जो लड़ने मरने पे आ जाते हैं।
हम्म।
सही है, ख़ास तौर पे कास्ट जो है ना वो आपको शादी के टाइम पे लाके ख़ानदानों में लड़वा देती है।
बिल्कुल।
ये कास्ट ने ना पता है आपके जहन पे एक चीज़ शुमार कर दी, अगर तुमने हमारे कास्ट से निकल के शादी की, तुमने हमारी नाक कटवा दी, तुमने हमारी बेइज्जती कर दी।
हम्म। हम्म। हम्म।
देखें अल्लाह के नबी ने क्या फरमाया था, ए इब्न आदम तुम सब आपस में बराबर हो।
बिल्कुल। हम्म।
आखिरी हज पे जो उन्होंने खुतबा दिया था और उन्होंने अरब को अजमी और अजमी को अरब पे एक दूसरे पे फजीलत दी थी, ठीक है।
हम्म। बिल्कुल। जी।
हम ये कहाँ से कास्ट लेकर आ गए, ये कास्ट कॉन्शियस हम कैसे हो गए?
मतलब हम उनके भी अगेंस्ट जा रहे हैं।
हमें रूट्स पे जाना चाहिए, इस जनरेशन को रूट रूट्स पे जाना चाहिए कि हम ये सब चीज़ें कहाँ से लेकर आ गए। हमारे मज़हब में कहाँ लिखा हुआ है कि आप इस मज़हब, इस कास्ट के इंसान से, इस कास्ट के लोगों से आप शादी नहीं कर सकते, कहीं पे भी नहीं है।
हम्म। हम्म।
ये सब और सिर्फ दिमाग का फुतूर एक खेल है। काइंडली इस चीज़ को तो ख़त्म कर दें कि मैंने जो है क्या कहते हैं पंजाबियों में शादी करी तो मेरे साथ ऐसा हो जाएगा, पंजाबियों में से मेरा रिश्ता आ गया तो मैं बहुत एडवांस हूँ, पंजाबी से अलग है, पठान अलग हैं।
हम्म। आयशा, आपकी बात यहीं से कंटिन्यू करेंगे, एक ब्रेक का टाइम हो गया। नाज़रीन, ब्रेक का टाइम हो गया, मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद।
Welcome back नाज़रीन, तो चलते हैं अपने प्रोग्राम की तरफ। जी आयशा, आप क्या बता रही थी?
तो मैं यही बता रही थी कि जो का, कास्ट कॉन्शियस जो होते हैं ना, ये बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी हमारे माशरे में इसने तोड़ा हुआ है माशरे को।
हम्म जी।
तो इन सब चीज़ों से निकलें और निकल के इक्वालिटी पैदा करें, क्योंकि आप किसी कॉलेज या यूनिवर्सिटी में पढ़ते हैं ना, वहाँ पे सारी कास्ट के लोग होते हैं, आप सबके फ्रेंड्स होते हैं।
बिल्कुल। जी। हम्म।
अक्सर आप बच्चों में या मैं भी अपने घर में ये बात करती हूँ कि मैं शियात कम्युनिटीज़ की फ्रेंड्स मैं रखती हूँ, मैं हज़ारा कम्युनिटीज़ के फ्रेंड्स रखती हूँ, मैं पंजाबी फ्रेंड्स रखती हूँ, बट हम में मोहब्बत है।
हम्म।
आप लोगों, मैं अपनी फैमिलीज़ में अक्सर ऐसी बात भी करती हूँ कि उन उनमें और मुझ में कोई फ़र्क नहीं है।
बिल्कुल।
हम जैसे अगर पाकिस्तान के ऊपर कोई बात आएगी हम इक्वल हो जाते हैं, क्रिकेट मैच की बात आएगी हम इक्वल हो जाएंगे, कोई अटैक हो जाएगा पाकिस्तान में हम इक्वल हो जाएंगे, किसी बच्ची या किसी औरत के साथ हैरेसमेंट हो जाएगा तो हम इक्वल हो जाएंगे।
हम्म जी, ऐसा ही है। हम्म।
मतलब किसी भी बात पे हम इक्वल हो जाते हैं। तो कहाँ पे आते हैं हम कि शादी के टाइम पे हम बिल्कुल डिफरेंट हो गए।
तो ये गैप कहाँ पर है फिर?
ये गैप शादियों के टाइम पे आता है।
अच्छा।
ये बहुत बेतुका तरीका है कि आप जो है पूछते हैं। आप ये देखें कि वो बंदा या बंदी दीन से कितना अटैच्ड है, वो कमाई के लिहाज से कितने काबिल हैं, उनमें कमाई की जुस्तजू क्या है, उनमें एटिकेट्स हैं, उनमें प्रोफेशनल और पर्सनल लाइफ के अंदर डिफरेंस करना आता है।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
ये सब चीज़ें जो होती हैं ना, ये मैटर करती हैं। कास्ट मैटर नहीं करती, क्योंकि हर कौम में खूबसूरत लोग हैं, तहज़ीब से, सूरत, चेहरे, हर तरह से हर कास्ट में खूबसूरत लोग हैं।
हम्म।
तो मैं तो कास्ट कॉन्शियस बिल्कुल भी नहीं हूँ। मैं अपनी फैमिली में भी ये चीज़ बिल्कुल पसंद नहीं करती जहाँ पे कास्ट कॉन्शियस की बात आ जाए।
हम्म।
मैं बिल्कुल न्यूट्रल हूँ। न्यूट्रल होने से पता है क्या है, आपके करीब लोग आते हैं, आपका एक गुलदस्ता बनता है और हर तरह के लोगों के साथ आपको काम पड़ता है।
हम्म।
पर आप उनसे मतलब के तौर पे मिलेंगे ना तो वो यही बोलेंगे कि ये तो हमें पीछे गालियाँ देते हैं, आगे हमारी चमचागिरी करते हैं।
हम्म। हम्म।
तो आगे भी आप अच्छे रहें, पीछे भी आप अच्छे रहें, आप किसी को कास्ट से रिलेट करके ना काइंडली उसकी तौहीन ना करें।
बिल्कुल। तो मतलब आपका कहने का मतलब ये है कि अगर कास्ट एक दूसरे की मुख्तलिफ हो तो शादी कर लेनी चाहिए।
बिल्कुल, बशर्त ये है कि वो islam के अगेंस्ट तो नहीं है।
बिल्कुल।
इस्लामिक रूल्स पे जहाँ पे बात आए ना तो वहाँ आप शादी ना करें।
हम्म। लेकिन आयशा, ये चीज़ तो मतलब पिछले ज़माने से बिल्कुल समझ लें कि ये इसकी जो है ना डेवलपमेंट हो रही है, आहिस्ता आहिस्ता चेंजिंग आ रही है और ये चीज़ बढ़ रही है।
कौन कर रहे हैं? हम ही लोग कर रहे हैं ना, हम ही लोग कर रहे हैं। अब हम हैं इस माशरे का हिस्सा,
क्योंकि लोग बोलते हैं कि हमारे जो है वो पुश्तों ने ये नहीं किया और तुम कर रहे हो।
तो पुश तो गए, अब वो अल्लाह को जवाब दे हैं, अब वो अल्लाह को जवाब दें।
हम्म। लेकिन लोगों के जहन से ये बात नहीं निकलती है।
अल्लाह ताला तो उनसे यही पूछेगा ना कि कहाँ लिखी थी ये मैंने ये सब चीज़ें जो तुम दुनिया में छोड़ कर आए हो और नस्लों तक ये जा रही हैं।
हम्म। क्योंकि कुछ ख़ानदानों में तो शादी के टाइम शादी के टाइम जो है वो शजरा निकल आता है।
शिजरा निकल आता है, शिजरा कैसा निकल आता है कि मेरे अब्बा बड़े नहीं मेरी दादी या नानी बड़े अमीर ख़ानदान की थी।
हम्म। जी।
अरे यार आप क्या हैं अभी अभी वो बात करें आप।
बिल्कुल। हम्म।
वो गए अपनी जायदाद लेके और मोस्टली तो हमारे पाकिस्तान में जो लोग आए थे ना हिजरत करके वो तो जायदाद ही नहीं लाए थे, जायदाद छोड़ कर आए और आज तक उनकी शजरे में यही है कि हम बड़े अमीर कबीर ख़ानदान से बिलोंग करते थे।
बिल्कुल ऐसा ही है। हाँ।
वो चीज़ें आप छोड़ दें, आप वो इंडिया की बातें थी, आप अभी क्या हैं और अभी आपसे क्या फ़ायदे पहुंचेंगे आने वाली नस्ल को, आप वो बात करें।
ये इंडिया की बातें थी। हम्म।
वो गया, वो दौर गुज़र गया।
हम्म।
और सीरियसली अगर आप अपने आप को देखें ना, मैं इस माशरे का हिस्सा हूँ और मैं इस बात को मानती हूँ कि अगर मुझे मौत आएगी ना तो ख़बर में मेरे अपने भी नहीं होंगे जवाब दे।
कोई नहीं होगा। बिल्कुल ऐसा ही है, सबके साथ ऐसा है।
हम्म तो मैं ख़ुद की जवाब दूँगी।
जी।
तो मुझे किसी के ये सलाह मशवरे असर नहीं करते, चाहे वो मेरे ख़ानदान की पुश्तों से चले हुए आ रहे हों या आने वाले मशवरे मुझे दिए जा रहे हों। मुझे सिर्फ वो बात अच्छी लगती है कि जहाँ से इंसानों के साथ इक्वालिटी हो।
हम्म।
हाँ, शादी आप वहाँ पे ये ज़रूर देखें, आप मुस्लिम हैं ना तो आप मुसलमानियत देखें, आप क्रिश्चियन हैं आप क्रिश्चियनिटी देखें, आप हिंदू हैं आप हिंदुइज़्म देखें, आप अपने islam को अपने मज़हब को फॉलो करें, कास्ट को फॉलो मत करें।
हम्म। हम्म। बिल्कुल ऐसे ही।
क्योंकि आप अगर आप चलो फॉर एग्जांपल मैं उर्दू स्पीकर हूँ, मैं फाइव टाइम्स की नमाज़ नहीं पढ़ती, सही है, और दूसरी कास्ट में एक बंदा बैठा है जो पाँच वक्त की नमाज़ पढ़ता हो, वो मुझसे बेहतर है
हम्म। हम्म। बिल्कुल ऐसे ही है।
भले।
आप कास्ट को जो है प्रैक्टिकली नहीं ले रहे हैं, बस आप ज़बानी बोले जा रहे हैं कि हम इस कास्ट से हम इस कास्ट से हैं। ऐसा ही है।
बिल्कुल।
जी।
और जो चीज़ मैं जो कहूँगी ना ये बिल्कुल मैं सही कहूँगी कि मैं पाँच वक्त की नमाज़ नहीं पढ़ी, मैं कुरान की तिलावत नहीं करी, फिर भी मैं उस बंदे के अंदर तमीज़ भी है, तहज़ीब भी है, वो पाँच वक्त का नमाज़ी भी है, वो कुरान भी पढ़ता है, वो मुझसे कई गुना बेहतर है, पर मैं उसकी तमाम अच्छाइयों को, मेरे घर वाले उसकी तमाम अच्छाइयों को ये देख के रिजेक्ट कर दें कि वो अदर कास्ट से बिलोंग करता है, तो मतलब आपने ना अपने हाथ से एक अच्छा भला इंसान वेस्ट कर दिया।
हम्म। हम्म।
आप अपनी कास्ट में जाएं और किसी से भी कर दें, चाहे वो लूड़ा क्या लंगड़ा लूला जैसा भी हो, तमीज़ ना हो, इज़्ज़त ना करता हो, औरत की कोई इज़्ज़त ना करता हो, मर्द औरत की कोई इज़्ज़त ना करती हो, और आप बोलें कि नहीं अपने कास्ट के लोग हैं।
हम्म। तो ऐसे लोगों को क्या मैसेज देंगी आप?
कास्ट छोड़ दें, इंसान देखें।
बिल्कुल।
क्योंकि अगर आपने अच्छे
उसके लिए इंसानियत होना भी ज़रूरी है। जब वही नहीं है तो क्या करेंगे फिर?
आप आप कितनी लड़कियों को देखें जो बोलती हैं कि हम ख़ानदान में शादी करके गई हैं और हमारे साथ ये हो रहा है। नहीं भाई, आप तो ख़ानदान में गए थे, आप बड़े अच्छे लोगों में गए थे, आप शिकायत नहीं करें।
बिल्कुल। हाँ।
सही। अंदर से कुछ भी हो रहा हो।
अंदर से कुछ भी हो रहा आप नहीं करें क्योंकि आपने अपने अपने ही छोटे से कुंबे को अहमियत दी थी।
बिल्कुल।
आप बात तब करें जब आपकी ज़बरदस्ती वहाँ पे बात की गई हो, आपके पेरेंट्स ने बोला हो कि नहीं बहन मेरी ऐसी है या भाई मेरा ऐसा है, मैं नहीं दूंगा। नहीं, आप अगर कह रहे हैं ना नहीं बेटा अपने ही घर के लोग हैं और तुम बहुत खुश रहोगी, खुश रहना पर चाहे वो लव मैरिज हो या अरेंज मैरिज हो, वो रहने के बाद पता चलता है कि आप कितने खुश हैं।
हम्म। बिल्कुल ऐसे ही।
तो मैं सिर्फ इतना कहूँगी कि अगर आप कास्ट कॉन्शियस नहीं हैं तो आप बहुत ओपन माइंडेड हैं, आप ज़हनी सलाहियतों से आज़ाद हैं।
हम्म। अच्छा, उन लोगों के बारे में क्या कहेंगी कि जैसे कि घर वाले लड़का हो या लड़की से बोलते हैं कि अपनी पसंद की शादी कर लेना, इजाज़त है, लेकिन अपने मज़हब की, अपनी कास्ट की लड़का या लड़की देखना, इजाज़त मिल भी रही है और नहीं भी मिल रही।
तो वो कहते हैं ना इनडायरेक्ट वे में मना कर दिया उन्होंने, ठीक है।
जी बिल्कुल।
अब आप जिस शख्स को पसंद करते हैं वो मुस्लिम हो, सही है, पर आपकी कास्ट का ना हो तो वो तो ऑलरेडी रिजेक्ट है ना।
हम्म।
आप रिश्ता लेकर आएंगे ना अपने वालिदैन के सामने, वो बोलेंगे नहीं बेटा ये हमारे कास्ट से बिलोंग नहीं करता,
बिल्कुल। हम्म। क्योंकि पसंद देख के नहीं किया जाता, वो पसंद ही नहीं जो देख के की जाए।
वो पसंद ही नहीं। और दे, देखें मेरी बात, एक बात हमेशा याद रखिएगा कि अगर आप जहाँ पे लड़के लड़की का फ़ैसले करने का वक्त आता है ना, तो अगर आपने लड़के लड़की के फ़ैसले को एहतराम नहीं दिया ना, तो फिर वो जो पलट के आप लोगों के साथ करेंगे ना, फिर वो आपकी तो सारे ज़माने में तौहीन होगी।
हम्म। जी। और मुझे ऐसा लगता है ज़्यादा बुराइयां इसी चीज़ की वजह से पैदा हो रही हैं। और ये जो औलाद जो है वो माँ बाप की मुखालिफ हो गई है, माँ बाप बच्चों के मुखालिफ हो गए, तो ये ये भी एक बेसिक वजह है जो कि हम अपने माशरे में मतलब एक आध दिन के बाद देखते ही रहते हैं, किसी का वाक़या सुन लेंगे, फलाना लड़की भाग गई और फलाना फैमिली जो है वो इस तरह से परेशान है, तो ये सब इन्हीं असबाब की वजह से।
आप ये देखें कि आपने islam में ये बात सुनी है कि मर्द का जोड़ देख के औरत की शादी की जाए?
हम्म।
islam में ये बात है, लड़की का जोड़ दे के मर्द मुंतखब किया जाए, सही है।
बिल्कुल।
अगर लड़की काबिल है तो उसके मुताबिक का देखें, लड़की अगर सल, उसके अंदर ज़हनी सलाहियतें बहुत ज़्यादा हैं तो उसके लिए ऐसा मर्द मुंतखब कीजिए जो उसके आने वाली स्किल्स पावर का स्किल पावर्स को साथ लेके चले।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
अगर एक लड़की कामयाब होना चाहती है तो उसके लिए एक ऐसा मर्द मुंतखब करें जो उसके शाना बशाना रहे, सही है।
बिल्कुल ऐसे।
तो औरत के लिए ना जो है ना, आप औरत की ज़हन, क्योंकि औरत जो होती है ना उसके ज़हन पे जो चीज़ सवार रहती है ना और उसके ख़िलाफ़ अगर उसके साथ कुछ किया जाए, वो वक्ती तौर पे ख़ामोश होगी, वो ताहयात ख़ामोश नहीं होगी।
हम्म। हम्म। उसके अंदर एक बगावत जन्म ले रही होती है।
वो उसके अंदर बगावत क्या, उसके अंदर दुश्मनी मतलब जितनी नेगेटिविटी होती है ना, वो उसके अंदर जन्म ले चुकी होती है।
हम्म।
आप अगर उसके मनपसंद मर्द से शादी नहीं करेंगे ना, वो ख़ुद तो इज़्ज़त करेगी नहीं, किसी के सामने भी इज़्ज़त नहीं रखेगी।
आयशा, आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि हमारे प्रोग्राम में तशरीफ़ लाई। इंशाअल्लाह ताला फिर मज़ीद गुफ्तगू करेंगे किसी नए टॉपिक के हवाले से। नाज़रीन, हमारे प्रोग्राम का वक्त यहाँ पे ख़त्म हो गया है। मुझे अपनी मेज़बान सना नूर को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।